हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के समर वैकेशन के होमवर्क को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दिया गया है। बच्चों आपका ये होमवर्क 19 मई 2021 के लिए है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Question is draw the given picture in your notebook. बच्चों यहाँ पर जो पिक्चर दी गई है उसे आपको ड्रॉ करना है, बनाना है। And show the Pangaea continent and Panthalassa ocean. और आपको इस पिक्चर में पेंजिया कॉन्टिनेंट को और पैंथलासा सागर को, महासागर को शो करना है। तो बच्चों इसमें पेंजिया कॉन्टिनेंट कौन सा है? तो बच्चों ये जो महाद्वीप है ये इस भाग को कहते हैं पेंजिया कॉन्टिनेंट। पहले सभी महाद्वीप इस तरीके से एक जगह जुड़े हुए थे जिसे पेंजिया महाद्वीप का नाम दिया गया। जो इसके चारों तरफ पानी था उसे पैंथलासा ओशियन का नाम दिया गया। आप यहाँ देख सकते हैं। अब इस कॉन्टिनेंट में भारत कहाँ पर है? तो बच्चों भारत की जो स्थिति है वो यहाँ पर है, आप देख सकते हैं। तो आप इस तरीके से इसे ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट है life skill. If you have the opportunity to visit the Pangaea continent, यदि आपको कभी पेंजिया महाद्वीप पर विजिट करने की अपॉर्चुनिटी मिले, मौका मिले, then how do you spend your time there. तो वहाँ पर आप अपना टाइम कैसे स्पेंड करेंगे? राइट इन ब्रीफ। ब्रीफ में लिखना है आपको। एट द टाइम, उस time there was not enough oxygen on the Pangaea continent. उस समय पेंजिया कॉन्टिनेंट पर पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं थी, ड्यू टू विच, और जिसके कारण life was not possible there, वहाँ पर जीवन संभव नहीं था। There was no entertainment and no electricity, वहाँ पर ना बिजली थी और ना ही कोई मनोरंजन का साधन था। There was not enough food to eat as well, वहाँ पर खाने के लिए भी कुछ नहीं था। ड्यू टू विच, जिसके कारण we would not like to go to the Pangaea continent, और जिसके कारण हम पेंजिया कॉन्टिनेंट पर जाना पसंद नहीं करेंगे। नेक्स्ट is ईट चीला इडली। आज बच्चों आप चीला या इडली खाएंगे। ड्रिंक में आज आप वेजिटेबल या बूंदी का रायता लेंगे। Play snakes and ladder with your family. बच्चों आप अपनी फैमिली के साथ सांप सीढ़ी का गेम खेलेंगे। नेक्स्ट है activity. Observe the changes in soaked grains and compare it to the state of early dried seeds.
बच्चों, आपको भीगे हुए अनाज को देखना है और इसकी कंपेयर सूखे हुए बीजों से करनी है जो शुरू में थे। आंसर है I tied the soaked grain in a wet cloth. मैंने एक भीगे हुए कपड़े में भीगे हुए अनाज को बांध दिया। And kept it wet from time to time, और इसे समय समय पर गीला भी किया। The grain got enough air and water. अनाज को पर्याप्त पानी और हवा मिले ड्यू टू विच, और जिसके कारण दे जर्मिनेटेड एंड ग्रू, उनमें अंकुरण हुआ और वे उग गए। While the early seeds were dried and shrunken, जबकि जो शुरू में बीज थे वो सिकुड़े हुए और सूखे हुए थे। देयर वॉज नो जर्मिनेशन, उनमें कोई अंकुरण नहीं था। Students, if you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.